सो गाइस ये देख लो, आज हमारे सामने खड़ी है Most Affordable Triumph की Speed t4। अगर इसे आप Speed 400 से कंपेयर करोगे तो इसका जो प्राइस है वो आपको कम पे करना पड़ेगा। साथ साथ जो आपको फीचर्स मिलते हैं वो भी आपको Speed 400 से कम देखने को मिलेंगे। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको इस गाड़ी का डिटेल्ड ग्राउंड Review देने वाला हूँ। क्या कुछ इस गाड़ी का आपको ऑन रोड प्राइस पड़ता है, एक्स शोरूम प्राइस क्या रखा गया है, माइलेज कितना का निकाल पाओगे, टॉप स्पीड क्या है, और साथ साथ इस गाड़ी में आपको क्या क्या बेस्ट फीचर्स देखने को मिलेंगे और आपको Speed 400 और इसमें आपको क्या क्या अंतर देखने को मिलता है, हर एक उसके बारे में आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो आप वीडियो के अंत तक बने रहें और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो सबसे पहले इसके फ्रंट प्रोफाइल के साथ शुरुआत किया जाए तो आप यहाँ पे लुक एंड डिज़ाइन देख पाओगे, जो कि आपको टोटली सिमिलर ही मिलता है। कुछ कुछ आपको अंतर दिए गए वो मैं बताता हूँ। सबसे पहले आप की को जैसे ही ऑन करोगे, इसके चारों ओर आपको यहाँ पे डीआरएल के पॉइंट देखने को मिलेंगे, एलईडी में दिया गया है और यहाँ पे आपको फुल्ली एलईडी का लाइट सेटअप मिल जाता है। लो बीम और आपको हाई बीम दोनों ही देखने को मिलेंगे। इल्यूमिनेशन आपको यहाँ से अच्छा मिल जाएगा। यहाँ पे आप दोनों साइड इंडिकेटर देख सकते हो, जो कि आपको एलईडी का यूज़ किया गया है। अच्छी बात यह है कि यहाँ पे आपको हज़ार लाइट के पॉइंट भी देखने को मिलेंगे। जस्ट नीचे की ओर आओगे तो सबसे पहला जो अंतर इस गाड़ी में है, जो कि यहाँ पे आपको 43 mm के आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन देखने को मिलते हैं। जो आपको अप साइड डाउन सस्पेंशन मिलता है Speed 400 में, उसे चेंज करके आपको यहाँ पे टेलीस्कोपिक सस्पेंशन दे दिया गया है। और यहाँ पे आप मडगार्ड देखोगे जो कि आपको टोटली फाइबर में दिया गया है, ग्लॉसी ब्लैक कलर के यूज मिलेंगे। सस्पेंशन पे ही आपको दोनों साइड रेड कलर के रिफ्लेक्टर मिल जाते हैं। टायर का साइज देखोगे जो कि आपको 110 सेक्शन का दिया गया है, 17 इंचेस के साथ इसमें आपको एलॉय व्हील मिलेगा। और जो आपको Speed 400 में जो टायर दिए गए जो कि आपको अपोलो कंपनी का मिलता है, बट इसमें आपको एमआरएफ कंपनी का टायर देखने को मिलेगा। ट्यूबलेस टायर आपको दोनों ही देखने को मिलेंगे। इधर आओगे जहाँ की आपको 300 mm का फ्रंट में डिस्क दिया गया है, दोनों ही चक्के में आपको एबीएस मिल जाएगा। यहाँ पे आपको बाइब्री के ब्रेक कैलिपर्स दिए गए। और गाड़ी के जब आप साइड प्रोफाइल की ओर आओगे तो यहाँ से साइड प्रोफाइल को भी चेकआउट कर सकते हो। साइड से भी आपको प्रीमियम फील होने वाला है। सबसे पहले ये आप इसका टैंक देख सकते हो जो कि आपको 13 लीटर के टैंक कैपेसिटी के साथ मिल जाता है। आपको टोटली मेटल के यूज़ दिए गए हैं। ये आप ब्लैक कलर देख पाओगे जिसमें कि आपको टोटली व्हाइट कलर के यहाँ पे आपको यूज़ मिलेंगे। 400 को आपको यहाँ पे मेंशन किया गया है। इधर आपको Triumph को मेंशन किया गया है जो कि आपको लोगो के साथ मिल जाता है। बीचों बीच देखोगे तो आपको यहाँ पे व्हाइट कलर और रेड और ग्रे कलर के आपको यहाँ पे यूज़ मिलेंगे। Speed t4 का ब्रांडिंग मिल जाएगा और यहाँ पे आपको फ्यूल कैप दिया गया, क्रोम के साथ मिलता है। और गाड़ी आपको आपको ई ट्वेंटी को सपोर्ट करने वाली है। सीट की ओर आओगे तो यहाँ पे आपको सिंगल पीस सीट दिया गया है, दो तीन आदमी आराम से बैठ सकते हो। पैडेड सीट मिलते हैं जिस वजह से इसके अंदर जो कुशन है वो भी आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छा मिल जाएगा। साइड बॉडी देख सकते हो जहाँ की आपको Speed t4 का ब्रांडिंग मिल जाएगा। यहाँ पे देखोगे जो कि आपको इंजन में आपको Triumph का लोगो मिल जाता है। क्रैश गार्ड आपको यहाँ पे पहले से ही मिल जाएंगे। और इस गाड़ी में आपको लिक्विड कूलिंग का सिस्टम मिलता है जिसके लिए आपको यहाँ पे बड़ा सा रेडिएटर भी देखने को मिलेगा।
एग्जॉस्ट आप यहाँ पे देख पाओगे जो कि आपको टोटली ब्लैक कलर में मिलेंगे। कहीं कहीं आप पर में आपको यहाँ पे क्रोम के यूज़ दिए गए हैं। ये आपका पिलियन का फुटेस्ट एडजस्टेबल मिलता है, राइडर के फुटेस्ट भी आपको एडजस्टेबल मिलेंगे और ये आपका ब्रेक पेडल्स दिया गया है। रियर सस्पेंशन की ओर देखोगे जो कि आपको हल्के से ऑफसेट में सेट किए गए हैं, आपको मोनोशॉक टाइप का सस्पेंशन देखने को मिलेगा। छोटा सा आपको यहाँ पे मैट स्लैब दिया गया है, कोई भी आपको यहाँ पे टायर हगर नहीं देखने को मिलेंगे। और इसका जो चेन मिलता है जो कि आपको टोटली राइट साइड दिया गया है, आपको टोटली खुले चेन देखने को मिल जाएंगे। और जो रियर टायर दिया गया जो कि आपको एमआरएफ कंपनी का ही मिलता है, आपको 140 सेक्शन के मिलेंगे। इसका जो साइज है जो कि आपको छोटे कर दिए गए एज कंपेयर टू आपको Speed 400। टोटली आप रियर प्रोफाइल की ओर आओगे, यहाँ पे आपको एलईडी में इंडिकेटर, नंबर प्लेट लगाने का जगह, रिफ्लेक्टर और यहाँ पे आपको एलईडी बल्ब्स और यहाँ पे आपको एलईडी में टेल लाइट देखने को मिल जाएगा। ग्रैब हैंडल देखोगे जो कि आपको बहुत ही ज़्यादा छोटा सा दिया गया है, आपको टोटली मेटल के देखने को मिलेंगे। लेफ्ट साइड आओगे तो यहाँ पे आपको सारी गार्ड का ऑप्शन पहले से ही मिल जाते हैं। और इधर जो डिस्क दिया गया जो कि आपको 230 एम एम के दिए गए और यहाँ पे भी आपको बैबरी के ब्रेक कैलिपर्स मिल जाएंगे। इस गाड़ी में आपको टोटल 6 गियर का ट्रांसमिशन मिल जाता है। सिर्फ इसमें आपको साइड स्टैंड दिए गए, मिडिल स्टैंड नहीं मिलता है, बट साइड स्टैंड में आपको यहाँ पे साइड स्टैंड कटअप सेंसर भी मिल जाएगा। मीटर कंसोल की ओर आओगे तो आपको यहाँ पे सेमी डिजिटल में आपको मीटर कंसोल दिया गया है। तो जैसे आप इसके मीटर को ऑन करोगे, ये आप देख लो कुछ इस प्रकार का आपको मीटर देखने को मिल जाएगा। इधर आपको जो दिया गया जो कि आपको स्पीडोमीटर मिलेंगे, बीचों बीच आपको यहाँ पे गियर पोजिशन इंडिकेटर शो कर रहा है, ये आपको टैकोमीटर मिल जाएगा। यहाँ पे देख सकते हो जहाँ के आपको फ्यूल गेज शो कर रहा है, ये आप डिजिटल में क्लॉक मिल जाता है। साइड स्टैंड लगे उसके लिए आपको इंडिकेटर मिलेगा और गाड़ी आपको क्या माइलेज दे रही है वो आपको यहाँ पे शो कर रही है। और इसे टॉगल करने के लिए आपको यहाँ पे एक आई बटन मिलता है, इसे जब आप दबाओगे तो आप यहाँ पे देख लो जो कि आपको एवरेज स्पीड शो कर रहा है। फिर से दबाओगे तो आपको डिस्टेंस टू इम्पट्टी क्या है गाड़ी का वो आपको यहाँ पे शो करने वाला है। यहाँ पे आपको सेट का ऑप्शन दिया गया जिससे आप इसका टाइमिंग सब कुछ सेट कर पाओगे। फिर से दबाओगे तो आपको ए ओडोमीटर मिल जाएगा, ट्रिप वन मिल जाएगा और आपको यहाँ पे ट्रिप टू दिया गया है। इसमें आपको सर्विस रिमाइंडर भी शो करने वाले हैं, कोई भी आपको ब्लूटूथ कनेक्टिविटी नहीं देखने को मिलता है और इधर आपको काफ़ी कुछ इंडिकेटर भी देखने को मिल जाएंगे। तो इतना कुछ आपको फीचर्स दिया गया, फीचर लोडेड आपको यहाँ पे मीटर कंसोल मिल जाएगा। की आप यहाँ पे देख लो जो कि आपको दो की कंपनी की तरफ से मिलता है, Triumph का लोगो मिल जाएगा जो कि आपको यहाँ पे टोटली वेब डिजाइन के की देखने को मिलेंगे। और इस तरफ देख लो जहाँ की आपको टाइप सी के आपको यहाँ पे चार्जिंग सॉकेट भी दिए गए हैं। यहाँ पे आपको सिंगल पीस का आपको हैंडल बार देखने को मिलेगा। स्विचेस की ओर आओगे तो आपको लो बीम या आपको हाई बीम दिया गया है। यहाँ पे आपको आई बटन देखने को मिलेंगे, लेफ्ट टर्न राइट टर्न का स्विच और इस जगह पे आपको हॉर्न का स्विच, सिंगल हॉर्न ही मिलेंगे। लो बीम आपको हाई बीम और यहीं पे आपको पासिंग के भी बटन देखने को मिलेंगे। इधर आओगे जहाँ की आपको इंजन ऑन ऑफ करने का बटन दिया गया है और इस जगह से आपका हज़ार लाइट ऑन ऑफ हो जाएगा और यहाँ से आप इसे सेल्फ स्टार्ट कर पाओगे। यहाँ पे आपको Speed 400 से एक अंतर ये देखने को मिलेगा, जो आपको बार एंड में मिरर मिलता है उसे चेंज करके आपको यहाँ पे नॉर्मल सा आपको यहाँ पे मिरर दे दिया गया है। साउंड को मैं आपको चेकआउट कराता हूँ।
सो गाइज अभी जस्ट आपने इस गाड़ी का एग्जॉस्ट साउंड को सुना, आपको कैसा लगा आप कमेंट करके बता सकते हो। इंजन जो दिया गया जो कि आपको 398.15 सीसी के देखने को मिलेंगे, सेम आपको Speed 400 वाला ही इंजन दिया गया, बट इससे जो आपको पावर मिलता है वो आपको कम देखने को मिलेंगे एज़ कंपेयर टू आपको Speed 400। जो ये गाड़ी आपको पावर देती है जो कि आपको 31 PS का पावर और आपको 36 न्यूटन मीटर का ये गाड़ी आपको टॉर्क देने वाली है। माइलेज अप्रॉक्स आप देखा जाए तो 30 से 35 का निकाल पाओगे। टॉप स्पीड आपको 130 किलोमीटर से 140 किलोमीटर पर आवर का मिल जाएगा। और जो वज़न है जो कि आपको 180 केजी का रखा गया है। सीट हाइट आपको 806 mm के रखे गए। अगर आपका हाइट साढ़े पाँच फीट से ज़्यादा है तब इस गाड़ी को आप कंफर्टेबली चला पाओगे। एक बार मैं आपको बैठ के दिखाता हूँ। मेरा जो हाइट है जो कि आपको 5.6 इंचेज है और दोनों साइड आप मेरा पैर देख पाओगे, बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबली अट चुका है और एज सच मुझे इस गाड़ी को चलाने में कहीं से भी प्रॉब्लम नहीं आने वाला है। बैठने का आप तरीका देखोगे जो कि आप टोटली सीधा बैठते हो, ना ही आपके हाथ में दर्द होगा और ना ही आपके कंधे पे दर्द होगा। चाहे इस गाड़ी को आप लंबे समय के लिए भी क्यों ना राइड कर लो। और जो प्राइस पड़ता है हमारे नियर सिटी शोरूम रांची में आपको Ranchi Triumph पे जो कि आपको two lakh sixty eight thousand rupees रखा गया है और जो आपको एक्स शोरूम प्राइस इस गाड़ी का रखा गया है जो कि आपको two lakh seventeen thousand rupees देखने को मिल जाएगा। तो मैंने कहा इस गाड़ी के रिलेटेड जो भी इन्फॉर्मेशन थे इसके detailed Review में वो सब कुछ मैंने आपको अच्छे से बता दिया है। अगर आपको अभी भी कोई कन्फ्यूजन हो आपको सब कमेंट करके पूछ सकते हो और साथ साथ आप मैं Instagram पे भी फॉलो कर पाओगे। तो फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही गाइस, thanks for watching.